नमस्ते, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। आज पाकिस्तान के क्रिकेट बोर्ड के जो चेयरमैन साहब है, कौन? तो mohsin naqvi, उन्होंने बहुत बड़ा बयान दिया है Champions Trophy को लेकर। क्या बड़ा बयान दिया है, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए, फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो भी कर लीजिएगा। चलिए अब बात करते हैं Champions Trophy को लेकर। इस समय इस साल का जो सबसे बड़ा मुद्दा है, मुद्दा वो है कि क्या पाकिस्तान भारत जाएगा, क्या Team India Pakistan ट्रैवल करने वाली है या नहीं करने वाली है। सबकी निगाहें तो इसी पर है। पाकिस्तान की मीडिया बोल रही है आना होगा, इंडियन मीडिया बोल रही है हाइब्रिड मॉडल होगा, लेकिन इसके बीच mohsin naqvi का यह बयान सभी को सुनना चाहिए। वो इसलिए क्योंकि mohsin naqvi Pakistan cricket board के चेयरमैन है। पाकिस्तान को Champions Trophy की मेजबानी मिली है। मेजबानी किसने दी है? बीसीसीआई ने नहीं दी है, आईसीसी ने मेजबानी दी है और उसके लिए जो बजट है वो अप्रूवल हो चुका है। मतलब आईसीसी ने अभी तक हरी झंडी दिखा दी है, बोला है कि भैया आप जो है बेफिक्र होके, बेफिक्र होके आप, अ, Champions Trophy को होस्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब कुछ लोग क्या कह रहे हैं, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि नवंबर में जो है ना, नवंबर के महीने में जय शाह चेयरमैन बनेंगे आईसीसी के और उसके बाद वो बोलेंगे कि भाई हम जो है, अ, Champions Trophy यहां नहीं होने देंगे। ये ऐसा नहीं होने वाला है। आप अपने मनगढ़ंत कहानी आप बना सकते हो। किसी को अगर मेजबानी मिल गई है तो आखिरी टाइम पे आप मेजबानी उनसे छीन नहीं सकते हैं। रही बात टीम इंडिया का जाने का या नहीं जाने का, हमारी गवर्नमेंट जो बोलेगी वो देखते हैं उसके बाद क्या चीज होता है, क्योंकि आखिरकार भारतीय सरकार को फैसला लेना है। अब mohsin naqvi ने क्या बोला है कि हमारे यहां पे सिर्फ तीन ही ग्राउंड्स हैं, स्टेडियम है जो उतना ज्यादा वर्ल्ड का बेस्ट स्टेडियम जैसा कुछ भी नहीं है उसमें, तो उसको रेनोवेट कर रहे हैं, उसको एक नए सिरे से बना रहे हैं और उसमें टाइम लगेगा, तुरंत नहीं होगा लेकिन टाइम लगेगा। हम पूरी कोशिश में हैं कि जितने भी वर्कर्स काम कर रहे हैं वो जल्दी से जल्दी Champions Trophy होने से पहले, एक महीने पहले स्टेडियम पूरी तरह से तैयार करके हमें दे दे। ये आपको भी पता है कि कराची में जो है इस समय, अ, I think वो रेनोवेशन का काम चल रहा है। तीनों स्टेडियम बेहतर तरीके से आपको देखने को मिलेंगे Champions Trophy में, जिसके लिए तैयारी है। इसके अलावा क्या बात हुई, mohsin naqvi ने यह कहा कि सारे इंटरनेशनल टीम, जितनी टीमें हैं वो पाकिस्तान आ चुकी है अभी तक में, और हम इनवाइट करने वाले हैं इंक्लूडिंग इंडिया को भी कि आप आइए और यहां पे Champions Trophy खेलिए। ये mohsin naqvi का बयान है कि we will invite Team India including all teams, जो जितनी भी इंटरनेशनल टीमें हैं सब आएंगे और जो भी, अ, शेड्यूल तो निकल ही गया एक तरीके से आप देखें तो। इंडिया के सारे मैच लाहौर में एक ही शहर में कराया गया है इंडिया के मैचेस। और इंडिया के जो ग्रुप है उसमें न्यूजीलैंड की टीम है I think Bangladesh है और आ, कौन है, बांग्लादेश और खुद पाकिस्तान है। और इंडिया एंड पाकिस्तान का मुकाबला I think एक मार्च को है, एक मार्च 2025, एक या दो मार्च को है, अगर मैं गलत नहीं हूं तो आप देख लीजिएगा शेड्यूल। तो ये हिसाब किताब अभी का है। देखें, मेजबानी अगर मिलती है तो आपको भाई काम करना पड़ता है और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड लगातार काम करने की कोशिश में है, बेहतर करने की कोशिश में है। वो भी चाहते हैं कि सारी टीमें आए और Champions Trophy का बेहतर तरीके से जो है वो आयोजन हो। आयोजन का मतलब ऑर्गेनाइज हो, ठीक है। अब क्या है कि इंडिया में क्या मसले मैं आपको बताता हूं। टीम इंडिया का एक तो जो हमेशा सिक्योरिटी कंसर्न लगातार बताया जाता है कि सिक्योरिटी की वजह से हम नहीं जाएंगे, प्लस डिप्लोमेटिक रिलेशंस जो है वो जानते ही हो आप, सरहद पे टेंशन रहता है, वो एक चीजें हो गई। लेकिन लेकिन अगले साल 2025 में इसी टाइम हम और आप बैठ के एशिया कप पे बात कर रहे होंगे। क्यों? क्योंकि अगले साल इसी टाइम को एशिया कप होना है। कहां? भारत में होना है। फिर 2026 मतलब अगले के अगले साल 2026 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होना है। कहां होना है? इंडिया और श्रीलंका में होना है। इंडिया में देखे यार, एक बात मैं आपको बताऊं, आप जो मर्जी कह लो, जो मर्जी आप कह लो, इंडिया एंड पाकिस्तान, बीसीसीआई भी पैसे कमाती है, पीसीबी भी पैसे कमाती है। किससे? इंडिया एंड पाकिस्तान वाले मैच से। ब्रॉडकास्टर करोड़ों कमाते हैं भाई, करोड़ तो मैं कम बोल रहा हूं, अरबों कमाते हैं ये लोग इंडिया एंड पाकिस्तान के मैचेस से। इसी वजह से इवन ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, ये सबके सब न्यूट्रल वेन्यू पे सीरीज, बायलैटरल सीरीज करवाने तक की इन्होंने हामी भर दी, लेकिन अभी तक उस पर कोई काम नहीं हो पाया है कि दोनों देशों के बीच में बायलैटरल सीरीज हो। अगर टीम इंडिया Champions Trophy में नहीं जाती है पाकिस्तान, तो हो सकता है कि 2025 का जो एशिया कप होगा उसमें पाकिस्तान भी इंडिया ना आए, बोले कि भाई हम नहीं जाएंगे ड्यू टू सिक्योरिटी कंसर्न, वो भी बोल सकते हैं, बोल तो वो भी सकते हैं। तो ये वाला मामला है। और ब्रॉडकास्टर का मामला तो आपको पता ही है, ब्रॉडकास्टर भाई सबसे ज्यादा ऊपर की चीज है, ब्रॉडकास्टर बोर्ड से भी ज्यादा ऊपर की चीज है, सही बात मैं बताऊं, और वो भी आईसीसी टूर्नामेंट में तो ध्यान रखा जाता है सभी चीजों का। होपफुली एक पॉजिटिव रिजल्ट्स आए और देखा जाएगा क्या हो सकता है अगले साल Champions Trophy में। उससे पहले हम लोगों को पता चल जाएगा टीम इंडिया पाकिस्तान जा रही है या नहीं जा रही है। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।